और मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Hope you guys are doing fantastic. तो गाइस आज आप लोगों की भयंकर डिमांड थी एक टॉपिक की, तो मैंने सोचा फाइनली इस पर वीडियो बनाए दे। तो आज की वीडियो में मैं आपको अपना पर्सनल फेवरेट lenses के बारे में बताऊंगा जो सोनी के A P S C models के लिए परफेक्ट हैं। A P S C model बोले तो Sony A six thousand, A sixty one hundred, sixty three, sixty four, sixty five, sixty six जितने भी छोटे वाले कैमरे हैं उनके लिए, फुल फ्रेम बॉडीज़ की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। तो अगर आप इस वीडियो में इंटरेस्टेड हैं तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए और टाइम बिना बर्बाद करे हुए ये वीडियो शुरू करते हैं। Let's go. तो गाइस इसको मैंने आसान करने के लिए इसको कुछ ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया है। तो जो पहला ग्रुप है lens का, उसको मैं बोलता हूँ ऑल इन वन lens. ये वो lens हैं जो आपके वाइड एंगल वाली रेंज भी कवर करते हैं और जूम भी कवर करते हैं। और इन lens का दूसरा फ़ायदा ये है कि क्योंकि ये ऑल इन वन lens होते हैं तो आपको बार बार कैमरे का lens बदलने की ज़रूरत नहीं होती, जिससे कि आपके कैमरे के अंदर जो धूल जाने की जो आशंकाएं होती हैं वो थोड़ी कम हो जाती है। मतलब धूल जाने की आशंकाएं गलत क्या बोलेंगे यार, चलो एनीवेज, जो धूल जाने की जो कैमरे के अंदर प्रोबेबिलिटी होती है वो बहुत ही कम हो जाती है क्योंकि आप कैमरे का lens हटाते ही नहीं है। तो इस कैटेगरी के अंदर जो पहला lens है गाइस वो है आपका सोनी का ही है eighteen to one o five M M G lens. इसकी खासियत ये है कि ये अट्ठारह से एक सौ पाँच की जो रेंज है उसको कवर करता है, तो ये बहुत ही बढ़िया रेंज होती है। अट्ठारह एम एम वाइड हो गया और एक सौ पाँच एम एम जूम हो गया। और दूसरी खासियत ये है कि इसका जो अपर्चर है वो एफ फोर है, जिसका मतलब ये हुआ कि अगर आप लोगों ने अपना किट lens यूज़ किया है तो आपने ये कई बार महसूस किया होगा कि जैसे ही आप जूम करते हैं तो आपकी फ़ोटो में डार्कनेस आ जाती है या वीडियो में अंधेरा आने लगता है, क्योंकि आपका अपर्चर चेंज होता है जूम होने के बाद। इसका जो अपर्चर है वो कांस्टेंट है, आप चाहे कितना भी जूम करो वो एफ फोर अगर आपने सेट करा है तो वो एफ फोर ही रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। तो अगर आप एक सौ पाँच एम एम पे जूम कर लोगे और आपका अपर्चर एफ फोर होगा तो आपको मज़ेदार बैकग्राउंड ब्लर भी मिलेगा। अब क्योंकि ये जी सीरीज़ lens है तो ऑब्वियसली इसमें शार्पनेस भी बहुत बढ़िया मिलेगी आपको, और इसमें पावर जूम भी है जो वीडियो के लिए बहुत बढ़िया फीचर रहता है कि अगर आपको सिनेमैटिक तरीके से धीरे धीरे जूम करना है तो वो हमारे हाथों से हो नहीं पाता, क्योंकि हमारे हाथ को हम कितने भी स्मूथली चला ले कहीं ना कहीं जर्क आ ही जाता है। तो इसमें वो पावर जूम वाला बटन है, आप उसको ऐसे पुश करेंगे और कैमरा lens अपने आप धीरे धीरे करके जूम करेगा, तो एक वो सिनेमैटिक लुक भी आ जाता है।
लेकिन अगर आप वीलॉग करने के शौकीन हैं तो ये अट्ठारह एम एम आपके लिए थोड़ा छोटा पड़ सकता है। तो मैं आपके लिए एक दूसरा lens रिकमेंड करूंगा जो कि सोनी का ये जाइस वालों का lens है। ये ये है सोलह से सत्तर, सिक्सटीन टू सेवेंटी। ये भी एफ फोर lens है गाइस, और ये lens भी एक्सट्रीमली शार्प है और इसकी फोकल रेंज भी बहुत अच्छी है। आ, ये एक सौ पाँच तक नहीं जाता, लेकिन सेवेंटी एम एम भी बहुत ही बढ़िया फोकल रेंज मानी जाती है। अगर आपको ये लग रहा है कि अट्ठारह और सोलह में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, सिर्फ इतना सा ही फ़र्क है, तो गाइस अट्ठारह सोलह में वीलॉग के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। अगली जो कैटेगरी आती है वो है उन lens की जो कि है प्राइम lens. प्राइम lens बोले तो ये वैसे lens हैं, ये जूम नहीं होते, ये फिक्स रहते हैं। अगर ये फिफ्टी एम एम है तो ये फिफ्टी एम एम ही रहेगा, ये आगे ना आगे जाएगा ना पीछे होगा। दूसरा प्राइम lens की खासियत ये होती है कि ये बहुत ज़्यादा शार्प lens होते हैं, इनकी शार्पनेस बहुत ज़बरदस्त होती है। तीसरी खासियत ये होती है कि प्राइम lens का अपर्चर बहुत बड़ा खुलता है, तो आपको बैकग्राउंड ब्लर बहुत ज़्यादा मिलता है। मतलब अगर आप बैकग्राउंड ब्लर के शौकीन हैं तो आपको प्राइम lens लेना चाहिए। अब प्राइम lens में जो मेरे फेवरेट lens है वो सिग्मा का एक टायरियो आता है, उसको हम बोलते हैं आपका सिग्मा के त्रिदेव हिंदी में बोल सकते हैं। उसमें एक सिग्मा का सिक्सटीन एम एम आता है जो कि वाइड एंगल कैटेगरी में आता है। ये एफ वन पॉइंट फोर होता है guys. F one point four बहुत बड़ा अपर्चर हो गया, मतलब एक तो नाइट फोटोग्राफी में बहुत काम आएगा ये आपको, दूसरा आपका बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा ब्लर होगा और ये बहुत शार्प lens है, शार्पनेस ज़बरदस्त है। दूसरा होता है सिग्मा का ये ये thirty M M one point four है, ये भी बहुत तगड़ा lens है, बहुत अच्छा lens है, पोर्ट्रेट के लिए बहुत उम्दा lens है ये अपने ए पी एस सी कैमरों के लिए। और तीसरा है सिग्मा का fifty six M M one point four lens. तो ये जो तीन lens का सेट है ये एक तरह से कह लीजिए कि ये प्रोफेशनल लोग बहुत यूज़ करते हैं। तो अगर आप अपने किट lens से परेशान हो गए हैं और आप अपग्रेड करना चाहते हैं और आप कोई ऐसा lens देख रहे हैं जिसमें आपको खतरनाक बैकग्राउंड ब्लर मिले, बहुत शार्प इमेज आए, तो आप ये तीनों lens का सेट ले सकते हैं, मज़ा आ जाएगा। आप चाहे तो एक एक करके भी ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत है नहीं। सिग्मा के लेंसेज में ओ एस एस नहीं होता है, तो मतलब आपको या तो अगर आपको मूवमेंट वाले शॉट लेने हैं तो आपको गिम्बल या स्लाइडर यूज़ करना पड़ेगा, नहीं तो कैमरे में बहुत जर्क आ जाएगा। इसके बाद अगर प्राइम lens की कैटेगरी में मैं बात करूँ तो सोनी के दो lens और आते हैं। एक आता है सोनी का fifty M M one point eight, fifty M M guys दो lens आते हैं, एक फुल फ्रेम के लिए भी आता है, एक ए पी एस सी के लिए भी आता है। मैं यहाँ पे ए पी एस सी lens की बात कर रहा हूँ जिसमें ओ एस एस होता है। फिफ्टी एम एम का वन पॉइंट एट जो आता है वो ओ एस एस lens है, फिफ्टी एम एम है उसका वन पॉइंट एट अपर्चर है, वो भी अच्छा खासा बैकग्राउंड ब्लर देता है। और सोनी का है तो ऑटो फोकस में कोई दिक्कत ही नहीं है और बहुत शार्प lens है वो। सोनी का दूसरा जो lens है आपका प्राइम कैटेगरी में वो है सोनी का thirty five M M one point eight, ये भी बहुत बढ़िया lens है, बहुत शार्प होता है और इसमें भी ओ एस एस है।
तो which means कि अगर आप थोड़ा हिलेंगे डुलेंगे तो ये थोड़े से जर्क और शेक को कम कर देता है। पैसा और कम खर्च करना चाहते हैं उनके लिए सिग्मा का एक lens आता है thirty M M two point eight. इसका अपर्चर वन पॉइंट एट नहीं है, लेकिन टू पॉइंट एट भी एक बड़ा अपर्चर माना जाता है और अच्छा बैकग्राउंड ब्लर देता है। और ये भी थर्टी एम एम का lens है, तो ये पोर्ट्रेट lens कैटेगरी में आता है और इसकी फ़ोटोज़ भी बहुत शार्प आती हैं, तो आप ये lens भी ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद अगली जो कैटेगरी है गाइस है वो है टेलीफोटो रेंज, जूम रेंज। इस कैटेगरी के lens नॉर्मली वो लोग लेना प्रेफर करते हैं जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी के शौकीन हैं, जिनको यहाँ से खड़े होके you know पाँच सौ मीटर आगे की फ़ोटो खींचनी है, उनके लिए बहुत काम के lens होते हैं। तो उसमें सबसे जो सस्ता मतलब टिकाऊ lens है वो है आपका fifty five to two ten Sony का जो दूसरा किट lens होता है। ये सस्ता भी है, इसके रिजल्ट भी ठीक ठाक आता है। और इसका अपर्चर बस ये है कि इसका अपर्चर कांस्टेंट नहीं है, तो अगर आप जब इसको दो सौ दस एम एम पे जूम कर लेंगे तो ये सिक्स पॉइंट थ्री जाएगा, तो थोड़ी सी डार्कनेस आएगी, तो आपको ये ध्यान रखना होगा। बाकी क्योंकि ये सोनी का lens है तो बहुत ज़बरदस्त auto focus, eye auto focus, video में सब में ऑटो फोकस अच्छा काम करता है और इसमें ओ एस एस भी है। दूसरा, अगर आपके पास बहुत अच्छा बजट है और आप एक बढ़िया lens देख रहे हैं जिसकी रेंज बहुत ज़्यादा हो, तो आप सोनी का एक नया lens आया है seventy to three fifty M M. इसका भी वेरिएबल अपर्चर है, लेकिन ये भी जी सीरीज़ का lens है और बहुत ज़बरदस्त इसके रिव्यू है। इसकी शार्पनेस भी बहुत तगड़ी है और इसकी रीच बहुत ज़्यादा है। मतलब थ्री फिफ्टी एम एम का मतलब ये हो गया कि लगभग लगभग साढ़े चार सौ एम एम से ऊपर की रेंज हो गई आपके ए पी एस सी कैमरे में, जो कि बहुत अच्छी रेंज मानी जाती है वाइल्ड लाइफ के लिए। लेकिन ये थोड़ा कॉस्टली lens है, तो अगर आपके पास बजट है तो नथिंग लाइक it, आप आराम से इस lens के साथ जा सकते हैं और आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। अब आते हैं जुगाड़ कैटेगरी में। जुगाड़ कैटेगरी जो कि मेरी कैटेगरी है, अगर आप कैनन के lens यूज़ करने के शौकीन हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये कि अडेप्टर आता है, ऑटो फोकस अडेप्टर होता है विल्ट्रॉक्स का। इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप ये अडेप्टर खरीदें और साथ में आप एक तो ये कैनन का फिफ्टी एम एम lens ले सकते हैं, और ये इस अडेप्टर के साथ बहुत ज़बरदस्त काम करता है फ़ोटो और वीडियो दोनों मोड में। कैनन का फिफ्टी एम एम जो नया वाला lens है, एस टी एम एम वाला, एस टी एम वाला, वो बहुत अच्छा काम करता है इसके साथ। और दूसरा कैनन का ही एक fifty five to two fifty lens है एस टी एम, एक नॉन एस टी एम भी है, एक एस टी एम भी है। जो एस टी एम वाला है वो बहुत बढ़िया काम करता है इसके साथ, आई ऑटो फोकस वगैरह सब काम करता है। तो अगर आप थोड़े बजट में टाइट हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि विल्ट्रॉक्स का अडेप्टर ले लें, आठ हज़ार साढ़े आठ हज़ार के रेंज में आपको अडेप्टर मिलेगा। और ये दोनों lens आप चाहो तो नए ले लो, नहीं तो ओ एल एक्स से ले लो। ओ एल एक्स में तो आपको बहुत सस्ते मिलेंगे और you are good to go, आपको ज़्यादा पैसा खर्च करना ही नहीं है।
मतलब मेरे हिसाब से अट्ठारह हज़ार की रेंज में आपको अडेप्टर भी मिल जाएगा और lens भी आ जाएगा, तो आपका अट्ठारह हज़ार में पूरा काम एकदम सेट है। तो गाइज़ ये मेरे फेवरेट lens हैं जिनके साथ मैं काम करना चाहता हूँ। आप मेरे को बताइए कि आपके भी कोई फेवरेट हैं जो आप इस लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं, तो मेरे को कमेंट करके बताइए और मैं उन lens के बारे में थोड़ी रिसर्च करूँगा और देखूँगा। हो सकता है कोई बढ़िया सजेशन आ जाए आप लोगों से, तो मैं भी उस lens को अपनी लिस्ट में ऐड कर लेता हूँ। और आगे आके मैं इस टॉपिक पे और भी वीडियो बनाऊंगा, मैनुअल फोकस lens के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा और एक मैं फुल फ्रेम कैमरा के lens guide के ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। बट आपके अगर कोई रिकमेंडेशन है तो प्लीज़ मेरी वीडियो पे कमेंट करें, मेरे को बताएं और मैं उसको भी ट्राई करने की कोशिश करूँगा। आज के लिए इतना ही और जल्द ही अगली वीडियो लेके आपके सामने फिर से हाजिर होता हूँ। तब तक के लिए आप इंजॉय करिए। Bye bye.